हलो नमस्कार स्वागत करता हूं दोस्तों आपका एक बार फिर से स्टेडी फॉर विंट पर और मैं आपके लिए लेकर आए हूँ का एक सुपब वीडियो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कुछ ऐसे कुछ चुकि आपके लिए बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं आपके अपकमिंग एक्जाम्स चाहें आप यूपी टैट की तैयारी कर रहे हों सी टैट की एंपी टैट की एक किसी भी र सकते हैं अनकेडवी पर आपको मेरा प्रोफाइल जो है अंकित शा के नाम से मेरा प्रोफाइल सर्च करके मुझे फॉलो कर लिजीगा और उसके बाद आप मेरी फ्री क्लासिस ले सकते हैं प्रोफाइल के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा मेरा अनलॉक कोड क्लासिस को अनलॉक करने के लिए हैं अनकित 2021 इस कोड को यूज करके आप अनकेडवी की फ्री लाइब क्लासिस ले सकते हैं टैस्ट, क्विज और कई सारे फ्री प्रोड़क्ट्स का आनन्द उठा सकते हैं अनकेडवी पर दो तरह की क्लासिस मौजूद रहती हैं फ्री क्ल करने के बाद और मेरा कोड इस्तेमाल करने के बाद आप ले सकेंगे प्लस क्लासिस लेने के लिए आपको प्लस सब्क्रिप्शन लेना होगा प्लस सब्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा complete syllabus unlimited practice test unlimited PDF note और regular मिल जाते हैं आपको doubt click sessions by top educators अगर आप प्लस सब्क्रिप्शन लेते हैं तो आपको कुछ extra प्लस फीचर मिलते हैं जैसे कि आप अपने फेवरेट एजुकेटर से पड़ पाएंगे complete exam preparation आपको मिलेगी regular doubt क्रिंग sessions मिलेंगे full syllabus coverage free test series और हर हफते आपको weekly free mock test test भी मिलेंगे जो कि आपकी तैयारी को बनाएंगे और भी जादा systematic और भी जादा मजबूत कि और हाली में 24 तारिक को अनकेडमी ने एक क्रेक सीटेट सौरी क्रेक एंपीटेट 2022 complete batch course स्टार्ट किया है जहां पर EBS English Mathematics CDP Sanskrit Hindi की classes आपको मिलने वाले हैं अगर आप लोग भी MP टैट पर इच्छा देना चाहते हैं और मद्द प्रदेश में सरकारी teacher की नौकरी करना चाहते तो यह batch आपके लिए लाबदाय को सकता है batch की link भी आपको description में मिल जाएगी last but not the least यह है मेरा code unkit2021 इस code को इस्तेमाल कीजिए और unacademy की free live class test और quizzes का फायदा उठाइए और साथ में 10% का discount भी मिलेगा जब भी आपको भी plus subscription लेंगे इसी code को इस्तेमाल करने से चलिए देखते हैं आज की questions कैसे हैं last video में हमने question number 55 तक कर लिया था question number 55 जो की था कि सोचाले में अप्रिये दुरगंद आने का कारण कौन सी गैस होती है कौन सी गैस होती है जिस वरिया से सोचाले में अप्रिये दुरगंद आती है तो दोस्तों सोचाले में अप्रिये दुरगंद वाली गैस जो थी वो थी H2S ठीक है अगले कुश्चन की और बढ़ते हैं कुश्चन नमबर 56 कि पूछरा है कि हाइधीन क्या है एक उच्च कोटी का बाध एधन है कुश्च कोटी का इधन कि नमबर 57 देख लेते हैं इकोमार्क क्या है तो eco mark क्या होता है पर्यावरण अनुकूलन के लिए eco mark दिया जाता है question number 58 egg mark बहुत बार पूछा जाता है टीटी में egg mark क्या है तो egg mark जो है खाद सुरक्षा अनुकूलन बिसिकली जो food items आते हैं पैकेट में बन उनको एक मार्क दिया जाता है और उससे quality जो है पता चलती है कि जो food product से उनकी quality क्या है egg mark दिया जाता है खाद सुरक्षा अनुकूलन के लिए चले question number 69 की और बढ़ जाते हैं बहुत ही अच्छा question है एक seeing वाला गेंडा कौन से national park में पाया जाता है काजी रंगा असाम ठीक है काजी रंगा असाम question number 60 पर आ जाते हैं गिर का राश्टी उद्यान किस जानवर के लिए पिर्शित है गुजरात के सिंगों के लिए या सिमलीपाल के national park कहां इस्तित है और किसके लिए पिर्शित है ये भी बताना है तो गिर का राश्टी उद्य जान तो आप सो वही को पता हुए गुजरात में मौजूद है और ये सिंगों के लिए यानि वबबर सेर के लिए पिर्शित है लेकिन अब देख लेटें कि सिमलीपाल नेशनल पर कहां इस्तित है और ये किसके लिए ठीक तो बाई सिमलीपाल जो है यह उड़ीसा में स्ति सीट्ट है और यह पिर्सद है हाथी मेरा साथी जी हाँ हाथी के लिए ठीक है कुश्चन नुमर सिटी डू केवला देव पक्षी बिहार या भरतपुर राष्ट्थी उद्ध्यान ये दोनों एक ही जगे के नाम हैं चाहें आप केवला देव पक्षी भारत के राजिस्थान राज में किस राज में राजिस्थान राज में जो है केवला दे पक्षी बिहार और भरत पूर राष्टी उद्यान देखने को मिलता है बहुत अच्छे टूरिश प्लेस हैं लोग घूमने वगएरा जाते हैं यहां पर QSewn Nomor देख लेते 63 तो व्यू मंदल की आदृतता को किस मापक यं Sydney की साजतासे मापा जाता याता है अलग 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 तरह की आदृता मौजूद रहती कुछ शेतर ऐसे होते हैं कुछ शेतर है है जो नम होते हैं तो यह कैसे पता चलता है कि वायू मंदल में किस जगह पर आधरता कितनी है तो वायू मंदल की आधरता को नापने के लिए जो मापक यंत इस्तिमाल किया तो राइट अप्शन हो जाएगा आरगन गैस ठीक है आरगन कुश्चन नमबर 60 सरवादिक लबड़ता विस्त में किस जील की है सबसे जादा लबड़ता वाली जील कौन सी है तो भाई राइट अप्शन हो जाएगा आपका अंसर हो जाएगा वान जील ये कहां है वान जील कहां है ये तुर्की में इस्थित है और संसार की सबसे ज़्यादा लवरता वाली जील ये कहलाती है कुश्चन नमबर 6 देख लेते चो मंदल में पिरती एक क्लोमीटर की उचाई पर जाने पर कितना तापमान घटता है एक क्लोमीटर की उचाई पर जाने पर कितना तापमान घटता है तो उत्तर है 6 देख लब 4 दिग्री सेंटिग्रेट इसी लिए तो उचे उचे पहाड़ों पर बरफ जमी रहती है दोस्तों और लोग गर्मियों में हिल स्टेशन पर भी घुम रह जाते क्योंकि पहाड़ जो है उचे होते हैं और उचाई के साथ तापमान घिरता जाता है और हर एक क्लोमीटर उचाई पर कितना तापमान घिर जाता है 6 दिख लब 4 दिग्री क्योटो संब्मेलन का आयोजन किस वर्स और कहां हुआ था तो राइड ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नमबर जो राइड आर्सर होगा वो होगा जापान 1997 में क्योटो संब्मेलन कई बार क्योटो संब्मेलन से रिलेटर कुश्चन पूछे जाते रहते हैं तो यह उत्तर भी आपके लिए लाबदायक हो सकता है कुश्चन नमबर शिक्टी है हमारे वाइव अन्टल में सबसे अधिक हाइडरो करबन प्रेदूशन कौन सा है कुश्चन नमबर 69 कौन सा देश सरवादिक Greenhouse गैसों का उत्सर्जन करता है उत्तर हो जाएगा चीन कुश्चन नमबर सत्तर विस्वनजीब कोस यानि WLUF का मुख्याले कहां है यह कुश्चन भी कई बार TET में पूछा जाता है तो उत्तर है स्विजर लेंड ग्लांडे कुश्चन नमबर 71 किस राज में सरवादिक राष्टी उध्यान इस्तित है तो राइट ऑप्शन हो जाएगा मत प्रदेश यह बार-बार पूशा जाता है कुश्चन और अगला कुश्चन है बारत में सरवादिक जैब विट्तक किस स्चेत में पाई आती है इस कुश्चन का आंसर आपको मिलेगा नेक्स्ट पार्ट में तब तक अपना ख्याल लखिए अपने माता पिता का ख्याल लखिए अपने देश का ख्याल लखिए जय हिंद जय भारत